सिंगापूर के अस्पताल में आज RJD सुप्रीमो लालु प्रशाद यादों का किट्नी ट्रांस्प्लांट सफल रहा एक घंटे तग ये ओप्रेशन चलता रहा वही लालु को उनकी बेटी रोहनी ने अपनी किट्नी टोनेट की है लालु से पहले रोहनी का ओप्रेशन किया गया फिलाल दोनों ICO में है लालु के छोटे बेटे और डिप्टी सीयम तेजस्वी ने फेस्बुक पर एक वीडियो भी शेयर किया है उन्होंने लिखा है कि पापा होस में हैं बाते भी कर रहे हैं आप सभी की सुपकामनाओं के लिए कोटी कोट धन्यवाद आपको बता दे कि RJD सुप्रीमों के किट्नी ट्रांस्प्लांट की प्रक्रिया तीन दिसम्वर से सुरू हो गई थी रोणी और लालू दोनों का ब्लेड ग्रूप भी पॉस्टिव है वही सिंगपूर के माउंट एलिजाबेट अस्पिताल में लालू का ओपरेशन वही किट्नी ट्रांस्प्लांट के बाद लालू को किसी से मिलने जुलने पर काफी सौधानी बरतनी होगी नहीं तो इंफेक्शन का खत्रा हो सकता है वही तेश प्रताब ने पिता के जल्द स्वस्थ होने की कामना को लेकर शिपूजा भी की लालू के समर्थक उनके सफल किड्नी ट्रांस्प्लांट के लिए पटना में दुआएं भी कर रहे हैं ब्यूरर रिपोर्ट आई पियन